कल रात मैं अपनी बेटी को एक कहानी सुना रहा था आप सुनेंगे तो जी ऐसा था कि एक तरफ वानरों की सेना थी और दूसरी तरफ थी लंका और दोनों की बीच में महा समुदर अब वानर सेना बड़े-बड़े पत्थर उठाकर समुदर भी डाल गई थी राम सेतु का न तब ही उनकी नजर पड़ी एक गिलैरी पर गिलैरी जो थी वो पानी में जाती फिर किनारे पर आती रेत में लोट जाती थी फिर राम सेतु के पत्थरों की और फिर भागती फिर से पानी में जाती फिर रेत में फिर पत्थरों के राम जी को आश्चरे हुआ कि यह हो क्या और वो गिलैरी के पास गई पुचा तुम गिलैरी कर क्या रहिए गिलैरी ने जवाब। डिया कि मैं अपने शरीर को गीला करती है। उस पर रेत लपेट दिए और पत्रों के बीच की जो दरारे हैं उसको भरती। राम सेतु के निर्मान में मैं भी अपना चोटा सा योगदान दे रही हूँ आज बारी हमारी आयोध्या में हमारे शुरी राम के भव्य मंदिर का निर्मान शुरू हो चुका है हम मैंसे कुछ वानर बने, कुछ गिलेरिया बने और अपनी अपनी शमता के अनुसार योगदान देकर एतिहासिक भव्य राम मंदिर बनाने में साज्यदार बने मैं खुद करता हूँ शुरूआत, मुझे विश्वास है कि आप भी मेरे साथ जुड़ेंगे ताकि आने वाली पीडियों को इस भव्य मंदिर से मर्यादा पुर्शोतन राम के जीवन और संदेश पर चलने की प्रेर नाम मिलती रहे जैश्रीव